नमस्कार दोस्तों, नमस्कार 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 दोस्तों, मेरा नाम इंजीनियर Vinay rai है और आप देख रहे हैं Career defence school Ambala. दोस्तों आज इस नई वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज इस नई वीडियो में हम लोग बात करेंगे सैनिक स्कूल के बारे में। अगर आपके मन में एजुकेशन से जुड़ा कोई भी सवाल है तो आप डायरेक्टली हर रोज रात को नौ से दस आप लाइव आ सकते हैं, अपनी क्वेरी कमेंट कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। और अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करो। अगर आप अपने बच्चे का डेट ऑफ बर्थ चेक करवाना चाहते हो, ध्यान से समझिए, तो अपने बच्चे का डेट ऑफ बर्थ आपको मुझे मैसेज करना है। बस तीन चीजें, बच्चे का date of birth, mobile number और तीसरा मेल है कि फीमेल। तो जैसे ही आप मुझे मैसेज करेंगे, एक बहुत बड़ी टीम अभी ऑनलाइन बैठी हुई है, वो फटाफट आपको रिप्लाई करेगी। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे मैसेज आ जाएगा कि भैया एज के अकॉर्डिंगली आपका बच्चा कौन कौन सा एप्लीकेशन फॉर्म भर सकता है। ठीक है जी। तो आपको पता ही है सैनिक स्कूल का एप्लीकेशन फॉर्म निकल चुका है, तीन दिसंबर लास्ट डेट है फॉर्म भरने की। और उसके बाद अगर आपके अगर आपके फॉर्म में कोई गड़बड़ी हो गई है तो पांच दिसंबर से लेकर के नौ दिसंबर में आप ऑनलाइन जा सकते हैं और आप अपने फॉर्म में किसी भी तरह का कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि आप बहुत ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, आप ऑनलाइन चलाना नहीं जानते, तो भी कोई घबराने की बात नहीं है। लाइव आने का मोटिव क्या है कि हम किसी ना किसी तरीके से आपकी मदद करते रहे। हम आपको उठाएंगे, आप हमें उठाएंगे, सिंपल सा फंडा है। ठीक है जी। तो अगर आप किसी और को उठाएंगे, आप उसकी मदद करेंगे, तो ऑटोमेटिकली आप अपने आप ऊपर जाएंगे। सिंपल सा फंडा है। तो अगर अगर इसी पॉजिटिव सोच के साथ, इस अच्छी सोच के साथ अगर हम लोग मिलकर के काम करें, एक दूसरे की हेल्प करें, तो काम बड़ा आसान हो जाएगा। और अगर आपका बेटा या बेटी पढ़ने में अच्छा है, ध्यान से समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज दे रहा हूं। अगर आपका बच्चा पढ़ने में अच्छा है तो मैं आपको बता दूं कि आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करो, आपके बच्चे का हम स्कॉलरशिप टेस्ट लेंगे। और अगर आपका बेटा या बेटी पढ़ने में अच्छा है तो आपके बच्चे को हम फ्री पढ़ाएंगे। ये मेरा आपसे वादा है। आपको हमारे विद्यालय में आपको फ्री तैयारी करने का मौका मिलेगा। लेकिन एक छोटी सी शर्त क्या है, क्योंकि देखिए जो भी स्कॉलरशिप का जो पैसा है हम अच्छे बच्चों पे लगाना चाहते हैं, अच्छे बच्चों के ऊपर काम करना चाहते हैं, जो इंटरेस्टेड है, जो जोर लगाना चाहते हैं। ठीक है जी। तो देखते हैं कुछ सवाल जवाब आ चुके हैं, बहुत सारे पेरेंट्स हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुरेंद्र शर्मा जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. Ashish Kumar ji, जय हिंद सर, बहुत बहुत शुक्रिया, जय हिंद, thank you so much message करने के लिए। मनीषा जी, बहुत बहुत शुक्रिया। मनीषा जी का मैसेज है, सर सैनिक स्कूल का फॉर्म भरने के लिए बच्चे का आधार कार्ड जरूरी है? बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। आपको सिर्फ दो चीजें चाहिए, एक बच्चे के फादर का डोमिसाइल और बच्चे का डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, सिर्फ दो चीजें चाहिए। यानी अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो भी आपका बच्चा सैनिक स्कूल का एप्लीकेशन फॉर्म भर सकता है। बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स हैं, पता नहीं होता है, नॉलेज नहीं है। ठीक है जी। तो मेरी कोशिश क्या है कि आप लाइव आइए, हम लोग बात करेंगे, कुछ ना कुछ रास्ता जरूर निकालेंगे। रास्ता हर चीज का होता है, सिर्फ नीयत साफ होनी चाहिए, रास्ता निकल जाता है। ठीक है जी।
तो राम ब्रजेश जी का मैसेज है, सर सैनिक स्कूल के फॉर्म जिन लोगों ने भर दिया है क्या वो करेक्शन करते समय अपने स्कूल का करेक्शन भी कर सकते हैं या फिर सिर्फ एग्जाम सेंटर? देखिए इस बार है ना, पहली बार national testing agency Sainik school का फॉर्म भरवा रही है, पहले सैनिक स्कूल करता था। तो मैं आपको बता दूं कि अभी कुछ भी कह पाना ठीक नहीं है, ठीक है जी। क्यों? क्योंकि इस बार पहली बार नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ले रही है। तो मेरी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा सा इंतजार कीजिए। जैसे आप इतने दिन रुके हैं वैसे ही मैं आपको बता दूं कि पांच दिसंबर से लेकर के नौ दिसंबर के बीच में आप ऑनलाइन जाकर के चेंजेस करवा सकते हैं। आगे चलते हैं। और अब एक सबसे अच्छी बात क्या है कि आप पूरे हिंदुस्तान में कहीं से भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और अपना एग्जाम सेंटर कहीं पे भी चूज कर सकते हैं। तो ये एक नई नोटिफिकेशन आई है जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। तो मेरा टारगेट क्या होता है कि मैं लगातार लाइव आता रहूं। लक्ष्य जी का मैसेज आ गया, सर जो बच्चे Career defence school में जा रहे हैं उन बच्चों का कहना है कि बच्चों को बच्चों को जो सपने दिखा रहे हैं वो सब स्कूल में अच्छा नहीं, बताइए मतलब क्या क्या चीजें आपको नहीं मिली हैं, जब आप बताएंगे तब मैं आपको बताऊंगा ना। अब क्या होता है कि दिक्कत क्या है कि जैसे आप मेरी बात को समझिए कि अब जो बच्चे आए हैं वो सिर्फ एक महीने के लिए आ रहे हैं, दो महीने के लिए आ रहे हैं, तो इस टाइम तो बच्चे को जी पढ़ाया ही जाएगा ना सिर्फ। अब इस टाइम तो हम बच्चे को स्विमिंग कराएंगे नहीं दो महीने के लिए, क्योंकि आप जब प्रॉपरली एक साल की तैयारी करवाएंगे तब तो मैं आपकी कुछ मदद करूंगा। अब आप अपने बच्चे को सिर्फ मेरे पास दो महीने के लिए लाओगे, एक महीने के लिए लाओगे, तो मैं उसको क्या हॉर्स राइडिंग कराऊं, मैं उसको क्या स्विमिंग की ट्रेनिंग कराऊं। सर्दियां आ गई हैं तो मैं क्या करूं इस टाइम, आपको सर्दियों में जबरदस्ती थोड़ी स्विमिंग पूल में जंप मरवाऊंगा। आप इस चीज को टेक्निकली समझिए कि अब टाइम कम है लक्ष्य जी, अब टाइम कम है, टाइम कम है तो हमारा फोकस सिर्फ पढ़ाई के ऊपर है, है ना। यूट्यूब के ऊपर आकर के कमेंट कर देना तो बहुत आसान है, लेकिन थोड़ा सा आप लोगों को अपना भी दिमाग लगाना है, थोड़ा सोचना है कि इस टाइम आप मुझे गिन करके पचास दिन दे रहे हैं, साठ दिन दे रहे हैं, तो इस टाइम मैं सिर्फ पढ़ा रहा हूं और कोई फालतू सुविधाएं मैं आपको नहीं दूंगा। इस टाइम मैं आपको क्या करूं, इस टाइम मैं आपको क्या करवाऊं, स्विमिंग नहीं करवा सकता <laughs> समझिए आप, इस टाइम सिर्फ पढ़ाई चल रही है, है ना। आपको प्रॉपर स्मार्ट क्लासेस मिल रही हैं, बच्चों को प्रॉपर ट्रेनिंग करवाई जा रही है, आप इस चीज को समझिए। और आपको पता ही है पेंडेमिक सिचुएशन है तो स्पोर्ट्स वगैरह के लिए अलाउ नहीं किया जाता है, है ना। इस टाइम बच्चे का बाहर निकलना अलाउड ही नहीं है। सिर्फ आपको बता दूं कि दस से बारह घंटे बच्चे पढ़ रहे हैं, हॉस्टल में टीचर पूरा जोर मार रहे हैं, सिर्फ पढ़ाई लिखाई की बात चल रही है, चाहे वो बच्चा ऑनलाइन तैयारी कर रहा है चाहे वो बच्चा ऑफलाइन। तो भैया लक्ष्य, अगर आपको और फैसिलिटीज चाहिए तो बच्चे को प्रॉपरली टाइम से लाओ ना यार। अभी इस टाइम सिर्फ पचास दिन रह गए हैं, पचास दिन में मैं आपको सिर्फ पढ़ाऊंगा, आपको इंटरव्यू की तैयारी करवाऊंगा जो आपके काम की चीज है, रिटन एग्जाम, इंटरव्यू की तैयारी करवाऊंगा, ठीक है जी।
आगे चलते हैं, कुछ और सवाल जवाब ले लेते हैं। काफी सारे कमेंट्स आ रहे हैं, जल्दी से जल्दी चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। मनीषा जी बहुत बहुत शुक्रिया ma'am, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। राजकुमार जी का मैसेज है, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के फॉर्म के बारे में जानना चाहते हैं। देखिए दिसंबर में फॉर्म निकल सकता है और फरवरी में आपका एग्जाम होगा, तो आपको प्रॉपर दो महीने का समय मिलेगा। दिसंबर और जनवरी प्रॉपर दो महीना मिलेगा आपको मिलिट्री स्कूल की तैयारी करने का, आपको पूरा मौका मिलेगा जी, पूरा मौका। सिर्फ आपको करना क्या है, अलर्ट रहना है, फालतू चीजों में मत पड़िए, अपने गोल के ऊपर फोकस करिए, उसके ऊपर टारगेट करिए, है ना। जैसे घोड़ा होता है ना, उसके आगे ये लगा होता है कि सिर्फ उसको जहां जाना है वही चीज दिखाई दे, ना इधर देखना है ना इधर देखना है, सिर्फ स्ट्रेट देखना है। तो आपको मैं आपसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि बहुत कम टाइम रह गया आज की डेट में। अगर हम लोग बात करें सैनिक स्कूल और आर I M C Dehradun की, तो आपके पास सिर्फ चालीस दिन का समय रह गया, सिर्फ चालीस दिन। तो अगर आप पॉजिटिवली तैयारी करवाना चाहते हैं तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करो, हमारे काउंसलर्स आपकी मदद करेंगे, आपको ट्रेनिंग देंगे और आपकी जो भी प्रॉब्लम है, मेरी पूरी कोशिश है कि हम आपके पूरे प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, आपकी मदद करेंगे। राम ब्रजेश जी का मैसेज है, सैनिक स्कूल का फॉर्म जिन लोगों ने भर दिया है उनको क्या क्या करेक्शन कर सकते हैं? सिर्फ एग्जाम सेंटर। देखिए एग्जाम अभी एन टी ए पहली बार फॉर्म भर रहा है तो अभी आपको अभी बताना ठीक नहीं है, ठीक है जी। देखते हैं क्या क्या कनेक्शन होगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम एन टी ए ले रहा है। वैसे मैं आपको बता दूं कि एग्जाम सेंटर नहीं चेंज होता है, ठीक है जी। आपका एग्जाम सेंटर नहीं चेंज होता है, आपका स्कूल नहीं चेंज होता है, सीधी सी बात है। पहले ऐसा होता था, अब देखते हैं इस बार क्या होता है। आगे चलते हैं, सुरेंद्र शर्मा जी का मैसेज है, भैया सैनिक स्कूल में इंटरव्यू नहीं होता है, है ना, सैनिक स्कूल में इंटरव्यू नहीं होता है। सुरेश सुरेंद्र शर्मा जी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। Krishna Patel ji, army public school Dagshai, G के का एग्जाम ऑब्जेक्टिव होता है या सब्जेक्टिव? आपको मैं बता दूं कृष्णा जी कि आर्मी पब्लिक स्कूल दक्षाई का एप्लीकेशन फॉर्म निकल चुका है। इकतीस दिसंबर फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। जिन पेरेंट्स को नहीं पता है, फिफ्थ क्लास से लेकर के आप इलेवेंथ क्लास तक लड़के और लड़कियां दोनों एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म निकल चुका है और पेपर जो है वो आपका सब्जेक्टिव आता है, यानी जो हम लोग सैनिक स्कूल मिलिट्री स्कूल की बुक्स देते हैं वो अलग है, जो हम आपको आर्मी पब्लिक स्कूल दक्षाई की बुक्स देते हैं, गुरुकुल की बुक्स देते हैं वो अलग है। क्यों अलग है? क्योंकि सैनिक स्कूल का पेपर आपका ऑब्जेक्टिव आता है, जबकि ये सारे पेपर आपके सब्जेक्टिव आते हैं, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और जो भी आप लोग बुक्स ऑर्डर करते हैं, पंद्रह बुक्स का सेट मिलेगा और आपके घर पर, आपके रजिस्टर्ड, आपके एड्रेस पर आपको पांच दिन के अंदर, आपको मैं बता दूं कि तीन से पांच दिन का समय लगता है, आपको आपकी बुक्स मिल जाएंगी।
आगे चलते हैं, काफी सारे क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं तो उनका रिप्लाई मैं नहीं कर रहा हूं। उदय प्रताप सिंह जी का मैसेज है, बच्चे का नाम है श्याम सिंह, ठीक है जी, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार तेरह है बच्चे का डेट ऑफ बर्थ। दो हज़ार तेरह वाला जो बच्चा है वो काफी छोटा है और वो थर्ड क्लास के लिए ओक ग्रोव स्कूल का फॉर्म भर सकता है। आप प्रॉपर तैयारी करवाओ दिसंबर से लेकर के मार्च तक, ठीक है। अभी भी हमारे पास टाइम है, है ना। आपको ये नहीं देखना है कि कोरोना आ रहा है, दुनिया चल रही है, लोग काम धंधा कर रहे हैं, समझिए आप आप ऑनलाइन तैयारी करवाइए। आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करो और पॉजिटिवली आपके बच्चों का कोरोना के चक्कर में ऑलरेडी छह महीना सात महीना खराब हो चुका है ऑलरेडी। तो मैं आपको कहूंगा जो बीत गया सो बीत गया, लेकिन आगे की तैयारी करते रहिए, अपना होमवर्क करते रहिए और पॉजिटिवली आप ऑनलाइन तैयारी करवाइए। रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स हैं, बुक्स का सेट मिल जाता है, ठीक है। आप कॉल करो, आपको काउंसलर काउंसलिंग करेंगे, आपकी पूरी मदद करेंगे। आशु कुमार जी का मैसेज, सर मुझे पढ़ना है, आपका टेस्ट कब है? हर संडे को टेस्ट होता है, वीकली ऑनलाइन टेस्ट कंडक्ट किया जाता है और कोई भी बच्चा वीकली ऑनलाइन टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकता है। आप ऑनलाइन वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप अपने बच्चे को टेस्ट दिलवा सकते हैं। उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि मैथ्स कैसा है, इंग्लिश कैसा है, रीजनिंग कैसा है, जी के कैसा है, आपको आइडिया लग जाएगा, है ना। आगे चलते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लग रहा है, thank you so much. Prashant Kumar ji बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जल्दी से जल्दी चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दो, बहुत बहुत शुक्रिया। अमन कुमार जी, मैं आपको बता दूं कि जैसे आपका एग्जाम सेंटर चेंज नहीं होता है, आपका स्कूल चेंज नहीं होता है, लेकिन इस बार एग्जाम सेंटर में बदलाव आया और आप लोग पूरे ऑल ओवर इंडिया में कोई भी एग्जाम सेंटर चूज कर सकते हो। कोरोना वायरस की वजह से पेरेंट्स को दिक्कत आ रही है, अदर अदर पूरे ऑल ओवर इंडिया से बच्चे बिलोंग करते हैं। कोई यू पी का बच्चा है, अब यू पी में नाइन्थ क्लास में एडमिशन नहीं हो सकता है, तो वो बच्चा क्या करता है, वो बाहर कहीं किसी स्टेट में अप्लाई करेगा। तो यू पी से एम पी में जाना, महाराष्ट्र में जाना, राजस्थान में जाना बच्चों के लिए दिक्कत है। तो मैं आपको बता दूं कि अब आप पूरे ऑल ओवर इंडिया में कहीं पे भी एग्जाम दे सकते हैं। बहादुर जी का मैसेज आया है, सैनिक स्कूल क्लास नाइन्थ के लिए कौन सी कैटेगरी प्रॉफिटेबल रहेगी? अरे अगर आप डिफेंस डालेंगे तो डिफेंस में आपका ऑटोमेटिकली आपको डिफेंस डालना है। जितने भी Indian army, Indian air force और इंडियन नेवी से हैं, आपको इस चीज को समझना है कि आपको डिफेंस डालना है, हमेशा डिफेंस का फायदा ज्यादा होता है। राजेश कुमार जी का मैसेज है, सर आज हम आपके स्कूल में आना था बट ट्रेन का प्रॉब्लम के कारण नहीं आ पाए, वन मंथ बाद आएंगे बच्चे के साथ। बिल्कुल जी, जैसे आपको ठीक लगे, जैसे आप कंफर्टेबल रहें, बस आपको अपने आप को सेफ रखना है, ठीक है। सिचुएशन ठीक नहीं है तो अपना ध्यान दीजिए, बच्चे का ध्यान दीजिए। और ब्रजेश कुमार जी, आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके जानकारी लेते रहिए, कोई ना कोई रास्ता जरूर निकालेंगे, बढ़िया से बढ़िया। आपको रास्ते बहुत हैं, ठीक है जी, रास्ते बहुत हैं।
एक बच्चे का डेट आया हुआ पंद्रह, हर्षित कुमार जी, पंद्रह सितंबर दो हज़ार दस है बच्चे का डेट ऑफ बर्थ। तो सिक्स्थ क्लास के लिए बच्चा अप्लाई कर सकता है पंद्रह सितंबर, यानी सैनिक स्कूल का भी फॉर्म भर सकता है, मिलिट्री स्कूल, सारे फॉर्म भर सकता है। अच्छी बात क्या है कि ये बच्चा सिक्स्थ क्लास के लिए अगले साल भी फॉर्म भर सकता है। पंद्रह सितंबर दो हज़ार दस के अकॉर्डिंगली ये बच्चा लगातार दो साल सैनिक स्कूल का फॉर्म भर सकता है, मिलिट्री स्कूल का फॉर्म भर सकता है, Gurukul Kurukshetra, Gurukul Nilokheri, Oak Grove school, army public school Dagshai, सारे फॉर्म भर सकता है। मेन आपका सैनिक स्कूल होता है, मिलिट्री स्कूल होता है, आर I M C Dehradun होता है। तो हर्षित कुमार जी सिक्स्थ क्लास के लिए सारे फॉर्म भर सकता है, वो भी लगातार दो साल। तो अगर आपको मौका मिल रहा है तो आप अपने बच्चे को हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करो, इस साल भी तैयारी करवाओ, अगले साल भी। लॉन्ग टर्म प्लानिंग करनी पड़ेगी। बड़े लोग हमेशा लंबा सोचते हैं, छोटे लोग हमेशा शॉर्ट टर्म प्लानिंग करते हैं। बिल्कुल जी, अगर आपने सैनिक स्कूल का फॉर्म सिक्स्थ क्लास के लिए भरा है और हिंदी में, तो आपको हिंदी में एग्जाम देना पड़ेगा। अगर आप इंग्लिश में देंगे तो आपको इंग्लिश में ही देना पड़ेगा, ठीक है जी, ये आपको ध्यान देना है। बाकी अच्छी चीज क्या है कि जो पेपर है वो आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषा में आता है, ठीक है जी। जो इंग्लिश है वो फिक्स है, बाकी आप अगर इंग्लिश चूज करेंगे तो उसके साथ आपको इंग्लिश ही लैंग्वेज आएगा। अगर आप हिंदी में चूज करेंगे तो भी इंग्लिश आएगा, गुजराती में चूज करेंगे तो भी इंग्लिश आएगा। तो आपको इस चीज को समझना है कि आप किसी भी लैंग्वेज में पेपर दिलवा सकते हैं। मैं आपको यही कहूंगा कि इंग्लिश में ही करवाओ, फायदा होता है, लॉन्ग टर्म में फायदा होता है। शॉर्ट टर्म में आपको दिक्कत आएगी तैयारी करने में, मेहनत करने में, लेकिन फायदा होगा। वीरेंद्र कुमार जी का मैसेज, सर सैनिक स्कूल में ऑन स्टेट का रिजर्वेशन नहीं मिलेगा if selected in other state. देखिए, अगर आप अदर स्टेट में सेलेक्ट होंगे तो अदर स्टेट का कोटा लगेगा, ठीक है। अदर स्टेट में कितना कोटा होता है? सिर्फ thirty three percent, same state में सिक्सटी सेवन परसेंट। तो थर्टी थ्री परसेंट सीट्स में फिर उसमें से चूज किया जाता है थर्टी थ्री परसेंट में जो बच्चे सेलेक्ट होते हैं उनमें से फिर पंद्रह परसेंट सीट्स एस सी वालों को, साढ़े सात परसेंट एस टी वालों को, सत्ताईस परसेंट ओ बी सी वालों को, पच्चीस परसेंट डिफेंस वालों को मिलता है। उसके अकॉर्डिंगली सीट डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है। जितेंद्र पटेल जी, जय हिंद सर, बहुत बहुत शुक्रिया जी, जय हिंद। अंजलि पटेल, विक्रम सिंह पटेल, दोनों बच्चे आपके स्कूल में पढ़ रहे हैं, पढ़ने को दिया हूं, बच्चे खुश हैं, thank you. अरे वाह जितेंद्र पटेल जी, बहुत बहुत शुक्रिया मैसेज करने के लिए। और जो भी पेरेंट्स हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, आ, इनके दो बच्चे हैं, एक है अंजलि पटेल थर्ड क्लास में और एक है विक्रम पटेल। ये दोनों बच्चे स्कॉलरशिप के माध्यम से पढ़ रहे हैं, सोचिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो एक पेरेंट्स के लिए कितने प्राउड की बात है। आप हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके पता करो, क्या पता आपके बच्चे को भी स्कॉलरशिप मिले, आपके बच्चे को भी हमारे विद्यालय में फ्री पढ़ने का मौका मिल सकता है। तो जितेंद्र पटेल जी हमेशा लाइव आते हैं, मोटिवेट करते हैं, अच्छे मैसेजेस करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you so much, जय हिंद, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया। आपके दोनों ही बच्चे बहुत प्यारे हैं, बहुत छोटे हैं, तो अभी उनके पास अच्छा खासा टाइम है। अब अगले साल फिर वो स्कॉलरशिप का टेस्ट देंगे, सेलेक्ट होंगे, अगले साल भी फ्री पढ़ेंगे, है ना। तो जो बच्चा अच्छा है लगातार निरंतर प्रयास करता रहेगा, पेरेंट्स को सपोर्ट करेगा, स्कूल का नाम ऊंचा करेगा। सुरेंद्र कुमार जी का मैसेज आ चुका है, छह दिसंबर दो हज़ार सात, बच्चे का date of birth, ninth class के लिए सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। और अच्छी चीज क्या है कि नाइन्थ क्लास के लिए लगातार दो साल। सुरेंद्र कुमार जी आपको बहुत बहुत मुबारकबाद, बच्चा सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल का पेपर लगातार दो साल दे सकता है। तो जिनके पास ज्यादा टाइम है, मुझे समझ नहीं आता वो लोग क्यों कंजूसी करते हैं। यार कभी पढ़ाई में थोड़ी कंजूसी करते हैं, पढ़ाई लिखाई में कभी भी कंजूसी मत करो। और अगर आप नॉर्मल वही सी बी एस ई की पढ़ाई करेंगे, स्टेट बोर्ड की पढ़ाई करेंगे, उससे कुछ नहीं होने वाला है। मैं आपको बता दूं, वही किताबें हमारे पिताजी ने पढ़ी हैं, वही हमारे दादाजी ने पढ़ी हैं। तो मैं आपको बता दूं कि वो जो ओल्ड ट्रेंड सिस्टम बना हुआ है वो हमारे लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आपको थोड़ा अलग करना पड़ेगा। जब आप अलग करेंगे तभी आपको कुछ अलग मिलेगा, नहीं तो जो बाकियों को मिल रहा है वही आपको मिलेगा। सिंपल सा फंडा है। E W S economically weaker section वालों के लिए कोई भी कोटा नहीं है, सैनिक स्कूल में, मिलिट्री स्कूल में, आर I M C Dehradun में, ठीक है जी। मिश्रा जी का मैसेज बहुत ही प्यारा है, you are best teacher, बहुत बहुत शुक्रिया Mishra ji, thank you so much, जय हिंद, बहुत बहुत शुक्रिया। जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट। मिश्रा जी बहुत बहुत शुक्रिया। एक पेरेंट्स का मैसेज है, अट्ठारह जुलाई दो हज़ार छह, नाइन्थ क्लास के लिए सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल सारे फॉर्म भर सकते हैं, सारे के सारे फॉर्म, ठीक है जी। तो मैं आपको बता दूं कि अट्ठारह जुलाई दो हज़ार छह वाला जो बच्चा है, जो भी पेरेंट्स अपने बच्चे का डेट ऑफ बर्थ चेक करवाना चाहते हैं, बच्चे का date of birth, mobile number और तीसरा मेल है कि फीमेल, ये तीन चीजें जरूर मैसेज कीजिए, मेल है कि फीमेल है, उसके बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ, ये पूरी चीजें मैसेज करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे मैसेज आ जाएगा। तनवर जी का मैसेज आ चुका है, भैया पेपर ऑफलाइन होगा, ओ एम आर शीट पे होगा, आपके बच्चे को गोला लगाना है, ठीक है जी। पेपर आपका ओ एम आर बेस्ड ही कंडक्ट किया जाएगा, चाहे वो सैनिक स्कूल है, मिलिट्री स्कूल है, ठीक है जी, चाहे वो सेंट्रल हिंदू स्कूल है, जवाहर नवोदय विद्यालय है। राजकुमार जी का मैसेज है, पंद्रह बुक्स का सेट आपको टोटल मैं आपको बता दूं कि पांच हजार रुपए का मिल जाएगा। सबसे अच्छी बात क्या है कि जो आप लोग बुक्स लेते हैं उसके अंदर आपको सैंपल पेपर भी फ्री मिलते हैं, आपको ओ एम आर शीट मिलती है, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि जब आप मार्केट से कोई बुक्स लेते हैं तो उसके अंदर आपको ओ एम आर शीट नहीं मिलता है, ठीक है जी। मार्केट में जो किताब मिलती है वो दो सौ ढाई सौ रुपए की बुक्स मिलती हैं, उसके अंदर कुछ नहीं होता है, दो तीन सैंपल पेपर होते हैं, ओ एम आर शीट होती नहीं है। जो बुक्स हम आपको देते हैं उसके अंदर चालीस सैंपल पेपर होते हैं, सॉल्ट भी होते हैं, अनसॉल्ट भी होते हैं, और इसके अलावा आपको ओ एम आर शीट भी मिल जाती है, ठीक है।
और अगर आप ऑनलाइन कोर्स लेते हैं, मैं आपको बता दूं कि सिर्फ दस हजार रुपए में आप हमारा ऑनलाइन कोर्स ले सकते हैं सैनिक स्कूल या मिलिट्री स्कूल का। आपको बुक्स भी फ्री मिल जाएंगी और आपको पूरा दस हजार रुपए का रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा। आपका बच्चा घर पे बैठ करके आराम से तैयारी कर सकता है। तो अगर आपको अच्छा लगा कि बहुत ही मिनिमम फीस में सिर्फ दस हजार रुपए में आपको बुक्स भी मिल जाएगी, आपको पूरा रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स का पूरा कोर्स है, तीन हजार से भी ज्यादा रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स हैं, सैंपल पेपर का वीडियो है, वो सब आपको मिल जाएगा सब, ठीक है जी, सिर्फ दस हजार रुपए। सुधीर कुमार जी, बच्चे का डेट ऑफ बर्थ आठ दिसंबर आठ दिसंबर दो हजार आठ है। आपका बच्चा अगले साल नाइन्थ क्लास के लिए सुधीर कुमार जी सैनिक स्कूल और मिलिट्री स्कूल का पेपर दे सकता है। तो सुधीर कुमार जी बहुत बहुत शुक्रिया। बच्चे के जो फादर है वो आर्मी में, आर्मी वालों को फायदा होता है जी सैनिक स्कूल में, मिलिट्री स्कूल में, आर I M C Dehradun में आपको अलग से कोटा मिलता है, तो आप फायदा उठाओ, तैयारी शुरू कर दो। और सबसे अच्छी बात क्या है कि इस साल आप एट्थ क्लास के लिए सुधीर कुमार जी आर I M C Dehradun का फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन आर I M C Dehradun का फॉर्म भरने की लास्ट डेट तीस नवंबर है। सुधीर कुमार जी बहुत बहुत शुक्रिया, लेट हो गए आप। दिव्यांश वर्मा जी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया मैसेज करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत ही प्यारा मैसेज है। पेपर क्लियर हो गया था लेकिन जा नहीं पाए, गए नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए वेटिंग लिस्ट, वेटिंग लिस्ट जो है वो टोटली किस्मत पे है, और किस्मत पे के भरोसे बैठना बेवकूफों की निशानी होती है, ठीक है जी। तो जो भी लोग वेटिंग लिस्ट का इंतजार कर रहे हैं, जो लास्ट ईयर के बच्चे हैं सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल, वो कभी भी वेटिंग लिस्ट के चक्कर में मत पड़ना लाइफ में। <coughs> नहीं आया कोई दिक्कत नहीं है, नहीं एडमिशन मिल पाया कोई बात नहीं, वेट करने का कोई फायदा नहीं है। आपको बाउंस बैक करना है, बाउंस बैक। एक बार नहीं हुआ दोबारा करो, दोबारा नहीं हुआ तिबारा करो, तिबारा नहीं हुआ चौथी बार करो। प्लान ए वर्क नहीं कर रहा है, प्लान बी पे काम करो, बी नहीं कर रहा है सी पे काम करो। लेकिन आप मेरी बात समझो, आपको इस चीज को समझना है कि आपको गोल चेंज नहीं करना है, रास्ते बदलने हैं, काम करने का तरीका बदलना है, गोल नहीं बदलना है। आशीष कुमार जी, बच्चे का डेट ऑफ बर्थ मैं आपको बता दूं कि अभी आपका बच्चा फोर्थ क्लास में, आपका बच्चा फिफ्थ क्लास के लिए Gurukul, Oak Grove school, army public school Dagshai, Bhosla military school, सारे फॉर्म भर सकता है फिफ्थ क्लास के लिए। अभी आपका बच्चा फोर्थ क्लास में है तो ओक ग्रोव स्कूल हो गया, राय स्पोर्ट्स स्कूल हो गया, जल्दी से जल्दी फॉर्म भरवाओ।
आपको मैं बता दूं कि आपका आर्मी पब्लिक स्कूल दक्षाई का फॉर्म निकल चुका है। इकतीस दिसंबर फॉर्म भरने की लास्ट डेट है और चौदह फरवरी को आर्मी पब्लिक स्कूल दक्षाई का एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा। आपको करना क्या है, आप आराम से, वैसे भी देखिए सात आठ महीने हमारे खराब हो चुके हैं, आप दिसंबर से लेकर के मार्च तक ऑनलाइन तैयारी करो, घर पे बैठ करके तैयारी करो, कॉल करके पता करो ऑनलाइन क्लासेस के बारे में, ठीक है जी। तो आपको लाइव क्लासेस मिल जाएंगे, आपको रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। आशीष कुमार जी बहुत बहुत शुक्रिया। बहादुर जी का मैसेज है, सैनिक स्कूल कालीकिरी नाइन्थ क्लास का कट ऑफ कितना जाए? चार सौ नंबर का पेपर है। कोई भी स्कूल है, चाहे वो सैनिक स्कूल है, मिलिट्री स्कूल है, कम से कम अस्सी परसेंट टारगेट कर लो, चाहे वो आर I M C Dehradun है, अस्सी परसेंट कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है बहादुर जी, सिर्फ अस्सी परसेंट आपको टारगेट करना है। जो बच्चे पढ़ने में अच्छे हैं, लड़के और लड़कियां, आप हमारे यहाँ ये स्कॉलरशिप टेस्ट दो, अगर आपके पचहत्तर परसेंट नंबर आते हैं हम आपको पूरा साल फ्री पढ़ाएंगे, ठीक है। हमें भी अच्छे रिजल्ट चाहिए, ऐसे बच्चे रिजल्ट देते हैं, स्कूल का नाम ऊंचा करते हैं, टीचर्स का नाम ऊंचा करते हैं, अपने पेरेंट्स का नाम ऊंचा करते हैं। आप हमारी वेबसाइट पे जाइए, हर साल मैं आपको बता दूं हमारे स्कूल से टॉप इक्यावन बच्चों को फ्री पढ़ाया जाता है। कृष्णा पटेल जी का मैसेज, सर जय हिंद, बहुत बहुत शुक्रिया जी, जय हिंद। एम पी से कितनी सीट्स होती हैं आर्मी पब्लिक स्कूल दक्षाई में? आर्मी पब्लिक स्कूल दक्षाई में स्टेट वाइज कोटा नहीं होता है कृष्णा जी, हर क्लास के लिए दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस सीटें होती हैं। आर्मी पब्लिक स्कूल दक्षाई में बहुत लिमिटेड सीट्स हैं। पूरे ऑल ओवर इंडिया में नाइनटीन एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं। तैयारी करवाओ, वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं उसके ऊपर, है ना, आप चेक करो और कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कॉल करो, हम आपकी मदद करें। काउंसलर्स हैं, वो आपको प्रॉपर ट्रेनिंग देंगे, एक प्रॉपर प्रोफेशनल सिस्टम मिलेगा। जो बच्चे हॉस्टल में आते हैं तो पूरा स्मार्ट क्लासेस हैं, टीचिंग क्वालिटी बहुत अच्छी है, बच्चों के लिए हॉस्टल बहुत सुंदर सुंदर बनाए गए हैं, फीस बहुत कम है, सिर्फ एक लाख रुपए फीस में तैयारी करवाई जाती है, जिसमें आपका रहना, पीना, खाना, books, bag, material, dress, horse riding, swimming, N C C की ट्रेनिंग, स्मार्ट क्लासेस, इवन बच्चों को दूध पीने के लिए गाय हैं, भैंसे हैं, स्कूल के अंदर ही है, हॉर्स राइडिंग कराने के लिए हॉर्सेस हैं, ठीक है जी। तो आपको ये चीज समझना पड़ेगा कि क्वालिटी बेस्ट के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है ना। अगर आपके दिमाग में ये बात बैठी हुई है ना, बेस्ट के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, तो आपको दुनिया की कोई ताकत आपको आगे बढ़ने से नहीं रोक सकती, बस सीधी बात है। तो अगर आप क्वालिटी के पीछे भाग रहे हैं तो आपको क्वालिटी मिलेगी, बट वही है ना, उसके लिए आपको उस तरह का एटीट्यूड बनाना पड़ेगा। आगे चलते हैं। अभी अभिमन्यु शास्त्री जी का मैसेज आ गया, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। पानीपत से हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। फरवरी दो हज़ार ग्यारह, डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल परफेक्ट है सिक्स्थ क्लास के लिए, तो आपका बच्चा पेपर दे सकता है, और वो भी लगातार दो साल। सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल, सारे पेपर दे सकता है लगातार दो साल। तो कई लोगों की किस्मत बहुत अच्छी होती है, है ना, क्योंकि कई बच्चे हमको बहुत लेट पता चलता है, नॉलेज ही नहीं है, वीडियोस ही नहीं देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, टाइम से वीडियो नहीं मिल पाती है, है ना। तो अभिमन्यु जी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छी किस्मत है, बच्चे को लगातार दो साल पॉजिटिवली तैयारी करवाई है, सीधी सी बात है। एक मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दो जरा, फिर आगे चलते हैं। नीटू शर्मा जी, अभिजीत सिंह, बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त। जल्दी से जल्दी एक मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दो जरा फटाफट, फिर मजा आएगा। जल्दी जल्दी देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। इस वीडियो के ऊपर कम से कम एक हजार लाइक्स लेकर के आना है, जल्दी जल्दी, फिर आगे चलेंगे। नीटू शर्मा जी बहुत बहुत शुक्रिया, जल्दी जल्दी लाइव आ जाइए फटाफट। नीटू शर्मा जी, बच्चे का डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल परफेक्ट है और एज के अकॉर्डिंगली आपका बच्चा लगातार दो साल, देखिए लगातार दो साल नाइन्थ क्लास के लिए सैनिक स्कूल का फॉर्म भर सकता है, military school, Oak Grove school, Bhosla military school, Gurukul Kurukshetra, सारे फॉर्म भर सकता है। तैयारी करवाओ बस जोर मार करके, क्योंकि मौके चाहे आपको दस मिल जाए, टैलेंट नहीं है तो फिर कुछ नहीं होने वाला है ना। और अगर मान लीजिए आपको सिर्फ एक चांस है, बच्चा टैलेंटेड है, बन गई बात, आपको तो सिर्फ एक ही सीट चाहिए। रोहित पुनिया जी, सैनिक स्कूल में क्लास सिक्स्थ में एडमिशन होता है, क्लास नाइन्थ में एडमिशन होता है, ठीक है जी। और मिलिट्री स्कूल में क्लास सिक्स्थ, क्लास नाइन्थ और कई बार क्लास इलेवेंथ में भी एडमिशन होता है अगर सीट्स खाली हैं तो। तीन नवंबर दो हज़ार सात, बिल्कुल जी ओक ग्रोव स्कूल में एडमिशन मिल जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट है। तीन नवंबर दो हज़ार सात के लिए बच्चे का डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन दिक्कत यह है कि अब सारी जो लास्ट डेट है वो निकल रही है। तीन दिसंबर लास्ट डेट है सैनिक स्कूल की, ठीक है जी, तीन दिसंबर, और तीस नवंबर लास्ट डेट है ओक ग्रोव स्कूल की, तो टाइम बहुत कम रह गया है। जल्दी से जल्दी अपने बच्चे का date of birth, registered mobile number और मेल है कि फीमेल, ये तीन चीजें मैसेज करो जरा जल्दी से। बिल्कुल जी, राम ब्रजेश जी का मैसेज, सर आरआईएमसी देहरादून की तैयारी के लिए रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर बिल्कुल जी मिल जाएंगे, सिर्फ दस हजार रुपए में आपको तीन हजार से भी ज्यादा रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। अच्छी बात क्या है कि रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स के साथ आपको बुक्स भी मिल जाएगी ओनली टेन थाउजेंड रुपीज में, है ना। तो हमारा टारगेट क्या है, बच्चे पढ़ें ज्यादा। बहुत सारे लोग इंडिया में, बहुत जो छोटे शहरों में लोग रहते हैं, गाँव में रहते हैं, बहुत ज्यादा पैसा नहीं है उनके पास, तो हमारी कोशिश, हमने आपके लिए एक बहुत ही इकोनॉमिकल प्रोडक्ट बनाया कि यार बच्चा तैयारी करे, एक कोशिश तो करे, अटेम्प्ट तो मारे।
अरे नहीं होगा आर ई एम सी में, सैनिक स्कूल में होगा, मिलिट्री स्कूल में होगा, गुरुकुल में होगा, ओ ग्रुप, कहीं ना कहीं तो होगा। चलते हैं आगे। सुधीर कुमार जी, हम आपके स्कूल में तैयारी करना चाहते हैं, फीस कितना है? अगर आप प्रॉपरली एक साल तैयारी करवाते हैं सिर्फ एक लाख रुपए फीस है। और दिसंबर से लेकर के मार्च तक की जो फीस है मैं आपको बता दूं, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, सिर्फ पचास हजार रुपए में आपको तैयारी करने का मौका मिलेगा। बुक्स, बैग, मटेरियल, ड्रेस, रहना, पीना, खाना, सब कुछ आपको स्कूल से मिलेगा। सिर्फ आपको करना क्या है, हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना है, काउंसलिंग करवानी है, पहले समझना है कि प्रॉब्लम है कहाँ पे। आप इस चीज को समझिए कि पेरेंट्स को पैसा देने में कभी दिक्कत नहीं आती है। पेरेंट्स को सर्विस चाहिए, बढ़िया फैसिलिटी चाहिए, स्कूल अच्छा चाहिए, हॉस्टल बढ़िया चाहिए, फैसिलिटीज अच्छी चाहिए, है ना। ये समझने वाली चीज है। पैसा अपने आप पेरेंट्स ले आते हैं, पर पहले आप फैसिलिटीज तो दिखाओ ना। स्कूल में आपको स्मार्ट क्लासेस मिलेंगी, एन सी सी की ट्रेनिंग मिलेगी, आपको हॉर्स राइडिंग, ये सारी चीजें हैं। सब्जियां वगैरह सारी स्कूल में ही उगाई जाती हैं, सब कुछ स्कूल में ही है। सोचिए कि अगर हम खाने पीने के ऊपर, दूध के ऊपर इतना काम करें तो सोचिए टीचिंग के ऊपर कितना काम करते होंगे, है ना। तो टीचिंग क्वालिटी बहुत जबरदस्त है, बहुत जबरदस्त। आपको क्या करना है, बच्चे का date of birth, registered mobile number और तीसरा मेल है कि फीमेल, ये तीन चीजें आपको मैसेज करना है। चैतन्य जी का मैसेज आ चुका है सत्रह नवंबर दो हज़ार दस, बिल्कुल डेट ऑफ बर्थ परफेक्ट है। अच्छी बात क्या है, लगातार दो साल। चैतन्य जी सारे फॉर्म भर सकते हो, Sainik school, military school, Gurukul, Oak Grove school, सारे फॉर्म, वो भी लगातार दो साल। किस्मत बहुत अच्छी है, तैयारी शुरू कर दो, इस साल भी अगले साल भी, यानी दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस में भी मौका मिल रहा है, दो हज़ार बाईस में भी मिलेगा। क्या करना है, कॉल करो फटाफट। पल्लवी कुमारी जी, बच्चे का डेट ऑफ बर्थ तो अब निकल गया है, छब्बीस मई दो हज़ार पाँच, तो छब्बीस मई दो हज़ार पाँच वाले बच्चे को मौका नहीं मिलेगा आपको। अब पल्लवी जी आपको क्या करना है, आपको अपने बच्चे को नाइन्थ और टेंथ क्लास हमारे विद्यालय से कराना है, हमारे स्कूल। हम आपके बच्चे को इलेवेंथ क्लास के लिए तैयारी करवाएंगे, ठीक है। इलेवेंथ क्लास के लिए गुरुकुल हो गया, ओक ग्रोव स्कूल हो गया, आर्मी पब्लिक स्कूल दक्षाई हो गया, इन स्कूलों के लिए हम तैयारी करवाएंगे। आपको क्या करना पड़ेगा, नाइन्थ और टेंथ क्लास दो साल आपको हमारे स्कूल में तैयारी करवाना है। क्यों? क्योंकि आपका डेट नहीं आ रहा है, नाइन्थ क्लास में नहीं आ रहा है। अगर किसी, मैं इसीलिए तो बार बार समझाता हूँ, छोटी एज से तैयारी करवाओ, थर्ड क्लास से, फोर्थ क्लास से, तब फायदा होगा। जितना लेट करोगे उतना लॉस होगा। सीमा जी का मैसेज है, लेकिन इंफॉर्मेशन बुलेटिन में तो चालीस परसेंट दिया हुआ है, वो वो आपको दिया हुआ है वो आपको दिया हुआ है, ध्यान से समझिए, वो आपका कट ऑफ मार्क्स नहीं है, वो आपका सिर्फ पासिंग मार्क्स है कि पास होने के लिए आपको चालीस परसेंट नंबर चाहिए, सेलेक्ट होने के लिए तो अस्सी परसेंट चाहिए। सीमा जी बहुत बहुत शुक्रिया। चालीस परसेंट में अगर एडमिशन होता तो हर घर में आई ए एस, पी सी एस, हर घर में लेफ्टिनेंट कर्नल और है ना, चालीस परसेंट में कभी किसी बच्चे को सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल में सेलेक्ट नहीं किया जाता है। कम से कम अस्सी परसेंट का टारगेट करो, सोच हमेशा बड़ी रखो। शुभम पांडे जी, इलेवेंथ क्लास से एन डी ए के लिए कोई बेस्ट इंस्टीट्यूट बताओ। आपको लगातार दो साल इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास आप हमारे स्कूल से कर सकते हैं। एक लाख तीस हजार रुपए फीस है, ठीक है जी। तो आपको करना क्या है, यानी आपका बच्चा मोटा मोटा ढाई लाख रुपए में इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में हमारे स्कूल में तैयारी कर सकता है। इलेवेंथ क्लास की फीस कितनी है, one lakh thirty thousand rupees. इसमें आपको स्कूल की भी तैयारी करवाई जाएगी, एन डी ए की भी तैयारी साथ में करवाई जाएगी, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया शुभम पांडे जी, बहुत बहुत शुक्रिया, excellent, thank you so much. Jayanta ji का मैसेज है, बच्चे का डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है जी, बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन अभी आपका बच्चा छोटा है तो उसको आप पॉजिटिवली आर I M C Dehradun के लिए जितना जल्दी एडमिशन करवाएंगे उतना फायदा होगा। अशोक कुमार जी, बच्चे का डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल परफेक्ट है और मैं आपको बता दूं कि आपका बच्चा सिक्स्थ क्लास के लिए Sainik school, military school, Ashok Kumar ji लगातार दो साल सैनिक स्कूल और मिलिट्री स्कूल के लिए अप्लाई कर सकता है। आर I M C Dehradun के लिए भी डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल परफेक्ट है एट्थ क्लास के लिए। ले, लेकिन अशोक जी आपको बताते हुए बहुत दुख हो रहा है कि अब आर I M C Dehradun का फॉर्म भरने की लास्ट डेट तीस नवंबर है, तो अशोक जी आप थोड़ा लेट हो गए हैं, ठीक है। इसीलिए मैं कहता हूं चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, है ना। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले जल्दी से जल्दी जल्दी से जल्दी पल्लवी कुमारी जी, श्वेता जी, जल्दी से जल्दी, शुभम पांडे जी बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को यार सब्सक्राइब कर दो फटाफट, आप लोगों का बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, काम करके भी मजा आता है, खुशी होती है, प्राउड फील होता है यार कि हम अपने लोगों के लिए, अपनी कंट्री के लिए, अपने बच्चों के लिए कुछ कर रहे हैं। अगर आपका बच्चा पढ़ने में अच्छा है आप मेरे पास लेके आओ, बेटा बेटी पढ़ने में अच्छा है आप स्कॉलरशिप टेस्ट दिलवाओ, या आपके आस पर पड़ोस में, आपके घर परिवार में बच्चा पढ़ने में अच्छा है आप लेकर के आओ, हम सपोर्ट करेंगे, पूरा काम कर रहे हैं और आप लोगों का अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। आप लोगों के सपोर्ट के माध्यम से ही हम कुछ बच्चों को फ्री पढ़ा रहे हैं, है ना।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अभिजीत सिंह जी का मैसेज है, practice makes a man perfect, sir we can do it. Abhijit इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लो, perfect practice makes a man perfect, है ना। क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जो कि रॉन्ग डायरेक्शन में खूब मेहनत कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, खूब जोर लगा रहे हैं, खूब जोर लगा रहे हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं, लेकिन रॉन्ग डायरेक्शन। तो मेरे भाई perfect practice makes a man perfect, है ना। जो कहावत है ये गलत लिखी है, जिसने भी बोली है practice makes a man perfect, ये बिल्कुल गलत है। Only perfect practice makes a man perfect, याद रखो। क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जो रॉन्ग डायरेक्शन में मेहनत कर रहे हैं, गलत जगह पे गलत जगह पे अपने सिर मार रहे हैं। तो गलत जगह पे सिर मारने से काम नहीं होगा। राइट डायरेक्शन में we have to work in right direction with right approach with right attitude, है ना। संज्ञा तनवर जी का मैसेज आ चुका है, चार नवंबर दो हज़ार नौ, डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल परफेक्ट है, लास्ट चांस है जी। दो हज़ार नौ है बच्चे का date of birth, sixth class के लिए लास्ट चांस। तनवर जी बहुत बहुत शुक्रिया। सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल सारे फॉर्म भर सकता है सिक्स्थ क्लास के लिए, लेकिन लास्ट चांस है। पल्लवी कुमारी जी, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास की लड़कियों को एम एन एस का कोर्स करवाया जाता है लगातार दो साल, और इलेवेंथ क्लास की जो फीस है वो वन लाख थर्टी थाउजेंड है, जिसमें आपका रहना, पीना, खाना, बुक्स, बैग, मटेरियल, स्कूल की पढ़ाई, कंपटीशन की पढ़ाई, सब कुछ इंक्लूड है। पल्लवी सिर्फ आपको करना क्या है, आपको आना है, तैयारी करनी है इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में। तो जो लड़के हैं उनको एन डी ए की तैयारी करवाई जाती है, आई I T की तैयारी करवाई जाती है, नीट की तैयारी। जो लड़कियां हैं उनको एम एन एस की तैयारी करवाई जाती है, आई I T की और नीट की तैयारी करवाई जाती है। Thank you so much Pallavi Kumari ji, बहुत बहुत शुक्रिया। सिर्फ आपको अभी रजिस्ट्रेशन करवाना है, स्कॉलरशिप के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है बस। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। इंद्रजीत इंद्रजीत जी का मैसेज, सर आप तो स्कूल में मिलते ही नहीं है। <laughs> अरे भैया स्कूल में प्रिंसिपल है, वाइस प्रिंसिपल है, डायरेक्टर है, है ना। मैं तो देखिए आप लोगों के लिए काम कर रहा हूँ, रोज रात को नौ से दस लाइव आना, कंटेंट बनाना, तैयारी करवाना, होमवर्क करना, है ना, ये सारी प्लानिंग प्लॉटिंग करना, ये सारा जो दिमाग है बैकएंड से लगाना पड़ेगा ना। तो इसीलिए अगर मैं रोज स्कूल में, मैं हफ्ते में दो दिन स्कूल में जाता हूँ, बच्चों से मिलता हूँ, काउंसलिंग सेमिनार लेता हूँ, है ना, बच्चों को मोटिवेट करता हूँ। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर, जय हिंद। इस साल पी टी एम नहीं हो रहा है ना कोरोना की वजह से, नहीं तो फिर आपसे मिलता मैं। अब अगले साल मिलेंगे पी टी एम में, ये मेरा आपसे वादा है। कोरोना वायरस की वजह से अब स्कूल कॉलेज आपको पता है सब बंद है, तो पी टी एम नहीं तो यूजुअली क्या होता है कि जब पी टी एम वगैरह कंडक्ट होती है तो हम लोग पेरेंट्स से मिलते हैं।
दिनेश कुमार शर्मा जी का मैसेज है, सर एग्जाम सेंटर का पता कैसे करें? जब आप फॉर्म भरेंगे तो पता लग जाएगा। आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर दो भाई, हम बता देंगे। यू पी, बिहार, गुजरात, राजस्थान है ना, एग्जाम सेंटर क्या है हम आपको बताएंगे, आप क्यों चिंता कर रहे हो। विद्या सागर वर्मा जी, क्यों नहीं होगा एडमिशन भाई? इतनी देर से मैं पूरे एक घंटे हर रोज रात को नौ से दस लाइव आता हूँ, चार सालों से यूट्यूब के ऊपर लाइव आ रहा हूँ लगातार चार सालों से, है ना। आंधी आए, तूफान आए, बाढ़ आए, भूकंप आए, लेकिन लाइव आना है भाई। क्यों? क्योंकि कमिटमेंट है, वादा किया हुआ है। और सबसे अच्छी बात क्या है कि जब मैं लाइव आता हूँ तो कुछ नेगेटिव कमेंट आते हैं, उनके ऊपर मैं काम करता हूँ यार, बहुत बड़ी चीज है। वही जो कमेंट्स आते हैं, कोई पेरेंट्स की कंप्लेंट आती है, वही तो हमें आगे लेके जाती है। फटाफट चौबीस घंटे के अंदर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं लगातार, तो अच्छा लगता है। मैं देखो सारा सारा दिन मैं ढूंढता रहता हूँ, कोई तो नेगेटिव कमेंट आए, कोई तो नेगेटिव कमेंट आए, आता ही नहीं है। तो इसका मतलब क्या है, सिस्टम बिल्कुल परफेक्ट है। तो मैं इसीलिए जानबूझ करके लाइव आता हूँ, क्योंकि मैं इसी में ढूंढ रहा होता हूँ। जैसे जज साहब होते हैं ना, सबूत का इंतजार करते हैं, पता है उनको चोर कौन है, लेकिन वो सबूत का इंतजार करते रहते हैं, पेशी पे पेशी, पेशी, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख। तो ऐसे ही मैं रोज लाइव आता हूँ, मैं ढूंढता रहता हूँ कोई तो कंप्लेंट करे, कोई तो कंप्लेंट करे, ताकि मैं फटाफट और उसको अपने सिस्टम को और अच्छा करूँ और इम्प्रूव करूँ, फटाफट फटाफट फटाफट। इससे क्या होता है, पेरेंट्स का ट्रस्ट बढ़ता है, स्कूल का नाम होता है, ब्रांडिंग होती है, है ना। तो अच्छा सपोर्ट मिलता है, पेरेंट्स का ट्रस्ट बढ़ रहा है, हमें भी दिख रहा है, बिल्कुल बहुत अच्छा। चतर जी का मैसेज है, मीडियम गलत भर दिया है, चेंज हो जाएगा? हो जाएगा भाई, इंग्लिश का हिंदी, हिंदी का इंग्लिश, गुजराती, सब कुछ हो जाएगा जी, बिल्कुल चिंता मत कीजिए। पांच दिसंबर से लेकर के नौ दिसंबर के बीच में, ठीक है जी। Neetu Sharma ji, date of birth बिल्कुल परफेक्ट है भाई, लगातार दो साल सिक्स्थ क्लास के लिए सारे फॉर्म भर सकते हो, सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल, सारे फॉर्म। आदर्श प्रताप जी का मैसेज, सर एम एन एस क्या होता है? एम एन एस का जो एग्जाम होता है वो लड़कियां देती हैं, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास की लड़कियां तैयारी करती हैं लगातार दो साल, एक लाख तीस हजार रुपए फीस होती है और लड़कियां तैयारी करती हैं, जिसमें लड़कियों को मिलिट्री नर्सिंग की ट्रेनिंग करवाई जाती है। जैसे लड़के ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट लेफ्टिनेंट बनते हैं, वैसे ही लड़कियां भी डायरेक्ट ट्वेल्थ के बाद लेफ्टिनेंट बनती हैं, जिनको हम लोग बोलते हैं मिलिट्री नर्सिंग ऑफिसर। एक सज्जन है, वो इतने सारे मैसेज कर रहे हैं, लेकिन फिर भी ग्यारह सितंबर दो हज़ार बीस डेट ऑफ बर्थ लिखा है। इतना मैसेज करने का क्या फायदा है, डेट ऑफ बर्थ आप गलत लिख रहे हैं भैया, थोड़ा सा ध्यान से। Dinesh Kumar Sharma ji, date of birth बिल्कुल परफेक्ट है, सिक्स्थ क्लास के लिए लास्ट चांस है।
दीपू कुमार पटेल जी का मैसेज आ चुका है। दीपू कुमार जी बहुत बहुत शुक्रिया, I miss you sir. <laughs> बहुत बहुत शुक्रिया जी, हम भी आपको बहुत मिस करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. मैं अपना बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन में लगा हूं, इसीलिए लाइव वीडियो नहीं नहीं देख पा रहा हूं। कोई बात नहीं भाई, मैं कभी नहीं चाहूंगा कि आप अपना बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन छोड़ करके आप मेरा लाइव वीडियो देखिए, कभी नहीं चाहूंगा मैं, है ना। बस टीवी टावी देखना छोड़ दो, जब बोर्ड एग्जाम कंप्लीट हो जाए तब आपने देखना है, ठीक है। जब आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी चाहिए आप आइए, कमेंट कीजिए, अपने सवाल का जवाब लीजिए और जाइए वापस अपनी बोर्ड एग्जाम की तैयारी करो। मैं भाई कभी नहीं चाहूंगा कि आप अपना जरूरी काम छोड़ करके, क्योंकि बोर्ड एग्जाम से जरूरी कोई काम नहीं है, ठीक है। जब बोर्ड एग्जाम से आप फ्री हो जाएंगे, आपको तीन महीने फ्री में टाइम मिलता है ना, फिर आपको क्या करना है, उस टाइम आपको आना है, फिर आप लाइव आइए, आपको हम सपोर्ट करेंगे, काउंसलिंग करेंगे, आगे की फ्यूचर गाइडेंस आपको देंगे। एक पेरेंट्स का मैसेज, सर एन डी ए के लिए क्लास टेंथ में अप्लाई कर सकते हैं? एन डी ए के लिए कोई भी लड़का जो ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहा है या ट्वेल्थ क्लास पास आउट कर चुका है वो अप्लाई कर सकता है, सभी नहीं कर सकते हैं। हाँ, तैयारी टेंथ क्लास से शुरू हो जाती है, है ना, तैयारी टेंथ क्लास से शुरू हो जाती है, बिल्कुल परफेक्ट है जी, कर सकते हैं जी। तपन तपन जी आप स्टेट चेंज कर सकते हैं, एग्जाम सेंटर भी चेंज कर सकते हैं, और आप पूरे ऑल ओवर इंडिया से किसी भी स्टेट में आप एग्जाम दे सकते हैं, किसी भी स्टेट में। नरेश शर्मा जी का मैसेज है, मेरी बेटी को टेंथ क्लास में इक्यानवे परसेंट है, अरे वाह, टेस्ट क्लियर है, एज क्या करवाएं, डेट ऑफ बर्थ। देखिए अगर टेंथ क्लास में नंबर है तो आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए तैयारी करवाइए, ठीक है जी। इलेवेंथ में लड़कियों को एम एन एस की तैयारी करवाइए, आई I T की तैयारी करवाइए, नीट की तैयारी करवाइए। आदित्य वर्मा जी आप मुझे मेल कर दो, है ना, मैं इसीलिए लाइव आता हूँ भाई, आप मुझे मेल कर दो career defence school at the rate Gmail dot com, ठीक है। आपको लॉगिन I D और पासवर्ड आपको लाइव क्लासेस का आपको मिल जाएगा, ठीक है जी। या आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। इस टाइम थोड़ा फॉर्म निकला हुआ है आदित्य, तो कॉल बहुत ज्यादा आती है, तभी तो बेस्ट चीज क्या है, आप मुझे पर्सनली अपनी सारी डिटेल्स मेल कर दो, मैं आपको पर्सनली कॉल करवा दूंगा, ठीक है। बैद्यनाथ वर्मा जी दस मार्च दो हज़ार छह, नाइन्थ क्लास के लिए दस मार्च दो हज़ार छह वाला जो बच्चा है वो अप्लाई नहीं कर सकता। Baidyanath Verma ji date of birth तो अब आपका निकल गया, सैनिक स्कूल मिलिट्री स्कूल दोनों के लिए, है ना। आपको करना क्या है बैद्यनाथ वर्मा जी, आपको हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना है, तभी हम आपकी मदद कर पाएंगे। एक मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दो। राजकुमारी जी जल्दी से जल्दी, आकाश जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दो। गोविंद कुमार, फिर आगे चलते हैं। टारगेट क्या है आज का? कम सिर्फ एक हजार नए सब्सक्राइबर और एक हजार लाइक्स। थोड़ा सा जोर मार दो, फिर देखो जरा मजा आ जाएगा। जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी फटाफट लाइक कर दीजिए, फिर आगे चलते हैं। फटाफट फटाफट लाइक कर दीजिए। Thank you so much Shyam Lal ji, बहुत बहुत शुक्रिया। रागिनी कुमारी जी, बच्चे का date of birth sixth class के लिए, नाइन्थ क्लास, सिक्स्थ क्लास के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। लगातार दो साल सिक्स्थ क्लास के लिए सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल सारे फॉर्म भर सकता है। आगे चलते हैं। गिरिराज जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपका मैसेज मिल गया है, मैं एक बार चेक करवा लेता हूँ, है ना, कि आपको वीकली ऑनलाइन टेस्ट की रिपोर्ट क्यों नहीं मिल रही है। जो भी बच्चे संडे को टेस्ट देते हैं, साथ के साथ उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, उनके पेरेंट्स के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे रिपोर्ट पहुंच जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जरनैल सिंह जी, उनतीस जुलाई दो हज़ार दस, डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल परफेक्ट है। दो हज़ार दस वाला बच्चा लगातार दो साल, उनतीस जुलाई दो हज़ार दस, लगातार दो साल सिक्स्थ क्लास के लिए सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल सारे फॉर्म भर सकते हैं लगातार दो साल। ठीक है जी, तो इसी वादे के साथ कि कल फिर मिलेंगे रात को नौ बजे, है ना। जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबाओ, और अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर करो, है ना, क्योंकि अच्छी चीजें, अगर आप अच्छा कंटेंट शेयर करते हैं तो इससे आपका भी रिस्पेक्ट बढ़ेगा, लोगों को अच्छा लगेगा कि यार आप एक अच्छा कंटेंट शेयर कर रहे हैं। कल फिर मिलेंगे रात को नौ बजे, इसी वादे के साथ कि आपको मेरा काम पसंद आ रहा है, इसी विश्वास के साथ। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय Bharat. Thank you so much guys, thank you so much, God bless you, thank you so much.